अग्ला वीडियो है इसको आप दूनों में काउंट कर सकते हैं या इसको मैथ के अंदर भी कंसिडर कर सकते हैं काउंटिंग ओफिगर्स सौर्टेज ट्रिक्स की बात करेंगा और हम लोग जानते हैं आप सभी कि हमको परिक्षा के दृष्टिकोंट से समय का सबसे जादा सुथिवयो करना है तो गणित और रिजनिंग ऐसे ऐसे प्रशन आते हैं जिनमें हम लोग जितने जल्दी समय में स उसमें हम लोगे ट्राइंगल्स के बारे में चर्चा किती कि कितने त्रिबूज हूँगे कैसे आप ट्रिक्स निकाल सकते हैं उसी का यह पार्ट टू है इसमें हम लोग बात करेंगे वर्ग के उपर यानि स्कौयर कांटिंग आफिगर्स में वर्गों की संख्या कितनी है के एक्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं तो जो दो सबसे ज़्यादा important है वह हम लोग cover कर लेंगे अब इस वीडियो के upload होते ही और वीडियो के description में मैं सारे smart tricks reasoning tricks की सारी playlist की आपकी यहाँ पर लिंक दे दूँगा आप उसको भी follow करके देख सकते हैं तो चलिए देर किस बात की वीडियो शुरू करते हैं वीडियो maximum share करिएगा तो चलिए मित्रों अब एक एक टाइप करके total बात करते हैं total हम लोग टीन टाइप पढ़ेंगे इसमें और triangles में जैसे हमने type करके एक-एक basic और एक ही basic trick हमारी रहती ही एक ही trend के हम लोग सारे production solve करते हैं तो इसमें भी भी करेंगे एक ही ट्रिक से सारी प्रशन solve करेंगे तो type 1 में आप सभी पता है square क्या होता है work क्या होता है इसमें कुछ नई बात ने चारो आपके भुजाएं बराबर होती हैं जिस पैमाने की वह आपका वर्ग होता है यानि कि स्क्वायर होता है आमने सामने के सारी भुजाएं बराबर होती है ठीक है तो यह रही और आमने सामने के चारो भुजाएं आपस में बराबर होती है यह आपका बर्ग होता है यहंपे देखते हैं अब यहां पर इस यह फिगर दे दिया तो कितने वर गया आपको पता है एक है ठीक है काूंटिंग आपको आती है एक दो तीन चार इसी से हम लोग सारे प्रश्णों को solve करेंगे अब यहाँ पर ऐसा figure कुछ आ जाए तो बस हमको number लिख देना एक दो तीन चार अब क्या करना है हमको यह number हमने लिख दिया तो यहाँ पर total कितने हो गए आपके figures चार figure हो गए तो कितने हैं आपके square हो गए यहाँ पर total square हो गए यहाँ के 5 कितने हो गए मित्रों total 5 हो गए अब आप बोलेंगे कि कैसे है इसमें 5 है देखे 1, 2, 3, 4 और बड़ा वाला 5 अब इसको आप trick से हमारी जो trick है counting पर ही पूरी depend है यहाँ पर देखे सकते हैं 1 और 2 यहाँ पर 2 है यहने 2 by 2 का है तो यहाँ पर 1 का square plus 2 का square कितना हुआ 1 plus 4 equal to 5 यहीं trick हम सारे पर लागू करेंगे और आप देखेंगे चुटकियों में आप सारे प्रशन सॉल्व करते जाते हैं चलिए अब type 1 में कुछ और प्रशन किस से साब से आते हैं देखेंगे अब थोड़ा सा यह बड़ा figure है देखें type 1 में हम लोग उस प्रशनों को consider कर रहे हैं जो n cross n के होंगे यानि कि वो square जिनके row भी n होंगे column भी n होंगे यानि जिसके इधर भी जो boxes हैं यानि री पैमाने जैसे मैं आपको दिखा हूं column करके तो 1, 2, 3 1, 2, 3 यहां देखें 3 by 3 का यह 3 cross 3 का यह square है तो इसमें पूछा जाए कितने इसमें वर्ग होंगे कितने square होंगे तो मैंने आप लोगों को trick बता है सबी number हमने चो लिखे हैं उनका square कर दीज़े यानि 1 का square plus 2 का square plus 3 का square तो 1 का square यानि 1 plus 2 का square यानि 4 plus 3 का square यानि 9 9, 4, 13, 1, 14 total 14 square आपके होंगे इस figure में चुठकियों में आप answer देंगे और ऐसा जैसा figure आया यहां तो मैंने आपको बता रहा हूं इसलिए इतना time लग रहा है आप figure देखें तुरण जटकियों में बोलेंगे कि अरे इसमें तो 1, 2, 3 यानि 1 square 1, 4, 9 9, 4, 13, 14 14 वाले option पर ticker के अगले प्रस्षन पर आप चले जाएंगे within a few seconds आप यह सारे प्रस्षन टैकल करेंगे अब यहाँ पर देखें यह भी n cross n type का है कैसे एक, दो, तीन, चार यहाँ पर एक, दो, तीन, चार देखें चार-चार है रोगर कॉलम तो फिर यहाँ पर 1 का square प्लस 2 का square प्लस 3 का square प्लस 4 का square बहुत सही आपने सही जवाब दिया तो 1 का square 1 प्लस 2 का square, मित्रो 4, 3 का square कितना होगा 9, और 4 का square, 16 16, 25, 25, 24, 29, 30 टोटल होगा है 30, यानि 4 cross 4 में total square कितने होते हैं, 30 होते हैं आपके कितने कम टाइम में आप यह प्रशन सॉल करेंगा आपको खुद अमेजिंग लगेगा चलिए अब type 2 पे चलते हैं जिसमें हमारा figure जो है N cross M type का हो यानि दोनों बराबर ना हो यह 4 हो तो यह 3 हो यह 3 हो तो यह 5 हो ऐसा कुछ हो तो उसमें कैसे आप solve परेंगे तो चलिए हम आगे हैं इसी पर N cross M type का हो देखें यहाँ आप लिखेंगे हम जो trick करते हैं उसे trick को follow करेंगे करना क्या है आपको last last digit का आपसमें multiply करना है जैसे इसमें देखेंगे तो हम क्या करेंगे इसमें देखेंगे हम लोग क्या करते हैं 3 into 2 देखें 3 यह 2 यह आपसमें multiply प्लस 2 यह 1 यह दो गुड़े 1 ठीक है यह आप ऐसे भी कर सकते हैं मैं आपको दो टाइप से यह भी बता दे रहा हूँ अगर पहले इसको हम लोग solve कर लेते हैं फिर आपको मैं अच्छे समझा दूँ ठीक है आप बड़ी संक्या उठाएंगे और इधर की संक्या ठीक है 3 into 2 अब इसको एक कम कर लीजे तो इसको एक कम कर लीजे तो एक लास्ट में जब तक एक ना आ जाये चाहे यहाँ पर तब तक हम लोग पीछे जाते जाएंगे ठीक है अब धर वाले पर जाएंगे इस प्रश्ण को solve करेंगे और सात्वा ये और आठ्वा ये ठीक है अब ये तो आपका वर्ग है नहीं ये तो rectangle हो गया ना बुझाएंगे ये सामने सामने के भुझा बराबर है चार बुझा बराबर है नहीं ठीक है अब इसमें देखिए इसमें कितने होंगे यहां देखिए 1,2,3 1,2,3,4 ठीक है तो N into M form में है तो करना क्या है हमको जो सबसे बड़ी संक्या और इधर की संक्या सबसे बड़ी दोनों का अपस में मल बलाई है चार गुड़े 3 प्लस अब एक एक घटाते जाई है चार में से एक कम हुआ तो कितना तीन और तीन में से कम हुआ दो प्लस अब यहां पर देखिए तीन में से कम हुआ कितना दो और दो में से कम हुआ एक कहा तक जाना है जब इन दोनों में से कोई भी एक हो जाए एक आ जाए तो वहीं तब को रुख जाना है ठीक है अब यहां पे देखिए अब आपस मुल्टिप्लाई कर लिजे चारती आई बारा प्लस तिन दुनी छे प्लस दो एकम दो बारा छे अठारा दो बीस टोटल यहां पे स्क्वाइर के संग्या कितनी होगे मित्रों बीस हो गई टोटल बीस वर्ग यहां पे होंगे चलिए कुछ और टिपकल प्रशन देखते हैं यह दो टाइब आपको पता चले गए जब एन क्रॉस एन के हों तो आपे हम लोगो नंबर का लिख के उनका स्क्वाइर करते जाना है जब एन क्रॉस एम हों तो बड़ी संख्या दोनों के तरफ की आपके रो और कॉलम की बड़ी संख्या जो आखरी अखरी वाली उसको लेके फिर एके संख्या घटाते जाना है और उसको आपस में जोड़कर हम टोटल स्क्वाइर निकाल देंगे अब टाइप तीन पर चलते हैं जो मिलता जुलता रूपाय तो क्या कर तो मित्रों आ गए हैं हम लोग मिसलीनियस टाइप प्रश्णों पर आपके की स्क्वाइर मिसलीनियस प्रश्णों के कैसे निकालें तो इसका तो हमने निकाल दिया है कितना है हमने इसका स्क्वाइर जो निकाला था तो हमको पता चला है कितना वन टू यानि वन का स्क्वा यहां पर 1 है यह दिखिए वहीं वाला form है यहां पर तो कितना होगा हमको यहां पर पांच है ही इसके लावां आपके square कितने हैं और टोटल तीन है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, तो तीन से multiply कर दीजे, टोटल होगे 15, यहाँ पर कितने होगे square, 15, पुना आपको समझा दू, देख सकते हैं, तो यह भी वैसा ही form में है, इस वज़े से यहाँ पर 5 आएगा, तो यह भी 5 का है, ठीक है, लेकिन गुड़े क्य करेंगे, कितने square हैं, एक बड़ा वाला है, फिर एक छोटा वाला है, सबसे छोटा है, तो गुड़े 3 कर देंगे, टोटल हो जाएगा 15 square, ठीक है, यहाँ तक आई होप आपको समझ में आ गया होगा, अब बड़े वाल प्रिशन पर चलते हैं, तो यहाँ पर भी आप वैसी यहाँ एक का square, प्लस दो का square, प्लस तीन का square, यह कर लेंगे, कितना है, 4 प्लस एक और यह 4, 5, 4 एक 5, और तें तरी कर नो, 5, 4, 9, 5, 14, 14, 14, 14, 14, 14, 18, टोटल 18 square हैं हाँ पर, कितने हैं, 18 square, चलिए आखरी प्रिशन पर चलते हैं, तो आ गया है मित्रों सबसे बड़े प्रिशन आपके exam में आ चुके हैं, इस वज़े से मैं इसको, आपको solve करा रहा हूँ, तो अब इसमें हम लोगों को बताना है कि कितने square होंगे, तो यहाँ जब देख सकते हैं, n x n वाले हैं, तो वैसे वैसे हम लोग solve करते जाएंगे, एक एक को, तो देखें कैसे solve करते है हम लोग, total यहाँ पर देखिएगा, कितने square हैं, अभी हमने निकाला है, total number of square, जब 4 x 4 का हो, देखें, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, ठीक है, बड़ा वाला figure हमने अभी solve किया था न, तो 4 x 4 में कितना हमने निकाला था, 30, कितना निकाला था, अभी यहाँ पर 3 का square, प्लस 4 का square, तो 1 प्लस 2 का square, 4, 3 का square कितना होगा, 9, और 4 का square, 16, 16, 29, 25, 24, 29, 30, यहनि total 30 square, अभी बाहर बाहर हमने count किया, पूरे total, अब अंदर के figure के कितना है, यहाँ पर देखिए, 1, 2, 3, 4, total 4 है, और एक, एक में यहाँ पर देख सकते हैं, तो हम लोग 5, 5 figure निकाल देखिए, शुरुआत में, यह total हमने कितना निकाल दिया, पहले याद रखिए, 30, ठीक है, अब इसका हमने कैसे निकालना है, एक, दो, यहाँ पर भी एक, दो है, वही न, तो 1 का square, प्लस 2 का square, निकाला था, 5, और total कितना है, 1, 2, 3, 4, 5, उक का 20, 30, 20, 50, total इसमें 50 square है, कित सब्सक्राइब को लिजेगा, और वीडियो अच्छा लगा हो, आपके चेहरे पर स्माइल आई हो, अब ऐसे प्रशन आएंगे, एक्जाम में तो आप उनको दोड़ा दोड़ा के प्रशन सॉल्व करेंगे, so hope for the best and best of luck आप सभी को वीडियो को maximum share कर दीजेगा, और पढ़त तेरी बढ़ातरी भारत को आगे बढ़ातरी, thank you so much